नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल Gyan-The Treasure पर स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको ये बताने वाले हैं कि Chandra Dosh के लिए या उसे समाप्त करने के लिए, उसके निवारण के लिए आपको अपने पानी में क्या डालकर नहाना चाहिए। उसे औषधीय स्नान कहते हैं। आपको क्या दान करना चाहिए, कौन से मंत्र पढ़ने चाहिए, ये सारी चीज़ें हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। और उसके लक्षण क्या होते हैं जब आपको Chandra Dosh होता है, चंद्रमा का दोष होता है। तो देखिए, हमारे शास्त्रों में मानसिक शुद्धि के साथ ही शारीरिक स्वच्छता का बहुत महत्व दिया जाता है और शारीरिक स्वच्छता में स्नान की अग्रणी भूमिका होती है। हम शास्त्रों को यदि फॉलो करें तो स्नान किए बिना मंदिर प्रवेश, पूजा पाठ, भोजन करना, ये सारी चीज़ें निषेध मानी जाती है। ज्योतिष की माने तो हर कोई किसी ना किसी ग्रह दोष से ग्रस्त तो रहता ही है और कई बार उसे पता भी नहीं चलता है कि भाई हो क्यों रहा है और ज़िंदगी में तूफान थमने का नाम ही नहीं लेता है। तो चलिए, सबसे पहले तो हम आपको बता देते हैं कि भाई आपको क्या डालकर स्नान करना चाहिए। चंद्र के अशुभ प्रभाव को कम करने के लिए प्रतिदिन स्नान के जल में पंचगव्य, श्वेत चंदन, सफ़ेद पुष्प मिलाकर स्नान करने से आपको बहुत लाभ होगा। रहा दान का सवाल, तो चंद्रमा को मजबूत बनाने के लिए आप चांदी, चीनी, सफ़ेद वस्त्र, इन सब चीज़ों का आप दान कर सकते हैं। सफ़ेद पुष्प, कपूर, दूध, दही, मोती, शंख, घी, स्फटिक, इन सब चीज़ों का दान करना चाहिए। और दान का जो समय होना चाहिए वो संध्या समय होना चाहिए। अगर आप कभी हवन वगैरह करें तो हवन समिधा जो होगा वो होगा पलाश। और साथ ही आपका जो मंत्र होगा, जब आप ग्यारह हजार बार मंत्र पढ़ते हैं ओम श्राम श्रीम श्राम सह चंद्राय नमः, तो ऑटोमेटिक आपके Chandra Dosh जो है समाप्त होने शुरू हो जाते हैं, उसका निवारण होना शुरू हो जाता है। और वो भी संकल्प करके करना चाहिए। मंत्र मैं वापस बोल देता हूँ, ओम श्राम श्रीम श्रौम सह चंद्राय नमः, ये आपका मंत्र है। और भी उपाय हैं जो आप कर सकते हैं। उसमें सबसे बेस्ट है कि आप भगवान शिव की आराधना करें। ओम नमः शिवाय मंत्र का रुद्राक्ष की माला से ग्यारह माला जाप करें। बड़े बुजुर्गों, ब्राह्मणों, गुरुओं का आशीर्वाद लें। सोमवार को सफ़ेद कपड़े में मिश्री बांधकर जल में प्रवाहित करें।
चांदी की अंगूठी में चार रत्ती का मोती सोमवार को आप दाएं हाथ की अनामिका में धारण कर सकते हैं। अब जहाँ पे रत्ती का सवाल और अंगूठी का सवाल आता है तो रत्न हो जाता है, तो रत्न कभी भी आप ज्योतिष से पूछ कर पहनेंगे, बिना ज्योतिषीय सलाह के नहीं पहनना चाहिए। और जितने रत्ती या कैरेट है वो भी आपको ज्योतिषी बताएंगे। शीशे के गिलास में दूध और पानी पीने से परहेज करें। 28 वर्ष के बाद विवाह का निर्णय लें। लाल रंग का रुमाल हमेशा जेब में रखें। माता पिता की सेवा से भी विशेष लाभ होता है। सफ़ेद रुमाल भी आप रख सकते हैं। अब हम आपको लक्षण बता देते हैं चंद्रमा दोष के। जुकाम, पेट की बीमारियों से परेशानी, घर में असमय पशुओं की मृत्यु की आशंका, अकारण शत्रुओं का बढ़ना और धन का हानि। ये सब चीज़ें जब रेगुलर होने लगे तो आप समझ जाइए कि चंद्र का दोष है, चंद्रमा का दोष है। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें, अपना कमेंट दीजिए और हम चाहेंगे कि आप हमारे वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारे वीडियो पहुँचे। धन्यवाद।